हेलो फ्रेंड्स मैं फूजा और स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे तो फ्रेंड्स आज मैं आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेकर आईए आज मैं इस ब्लोग में करेला का सब्जी बनाऊंगी बहुत ही स्वाधिश्ट होता है ये सब्जी खाने में अच्छे लोग इसे पसंद नहीं करते हैं लेकिन हाँ आज मैं एक नया तरीका से ये सब्जी बनाने जा रही हूँ जिसे बच्चे में को पसंद करेंगे और फिर अपने उलिया चाट्या के भाएंगे तो फ्रेंड ये बहुत ही नया तरीका है और इस तरीके से में बनाओने कि आप तको बहुत बसंद आए तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये सब्जी बनाना हमें ये सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले करेला चाहिए जो कि मैं पांच पीज यहां ले रखी हूँ उसके बाद हमें इसमें तमाटर, प्याज, लसुन, दो लाल, मिर्च, कटी हुई धन्या और कुछ दही चाहिए इसके बाद मैं कड़ाई को चड़ा ली गेज पे उसमें दो ग्लास पानी डाल रही हूँ पानी डालने का बाद इसमें हमें करेला ढाल देना है जो कि मैं करेला झेल कर रखी हुई थी और फिर इसमें मैं एड़ कर रही हूँ टमाटर, प्याज और जो लाल मिरच थाना उसे भी इसमें डाल देना है इसके बाद हमें से 5 मिनट तक पानी में उबालना है आप देख सकते हो मेरा यहाँ पे करेला उबल चुका है मसाला में हमें चाहिए धनिया, गोल मेरी जीरा, लसुन और थोड़ी सी करम मसाला का पाउडर अब यहाँ पे जो मेरा उबल गया था, अब उसमें से में टामाटर, थोड़ी सी प्याज, लसुन की कल्या और बाकी मसाला को लेकर मैं अच्छी तरह से ग्राइंड कर लूँगी यहाँ मैं प्याज काट ली, और जो करेला था उसे भी काट ली, मैं मसाला क्राइंड कर ली थी, उसमें मैं एड कर रही हूँ दही, डही डाल कर इसे अच्छा तरीका से मैं इसको मिक्स कर दूँगी एड करूँगी स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी और फिर इसे अच्छा तरीका से मिक्स कर लेना है यहाँ मेरा कडाई हो गया है गरम, अब मैं इसमें डालूँगी तेल, तेजपत्ता और पोरन डाल कर प्याज को अच्छी तरह से भून लूँगी उसके बाद मैं इसमें करेला भी ढाल कर भून लूँगी और यह तब तक भूनना है जब तक लाल ना हो जाए लाल होने के बाद इसमें मैं जो मसाला बनाई थी, वो मसाला को इसमें डाल कर और अच्छी तरह तरीका से इसे चला लेना है दस मिनट चलाने के बाद मेरा मसाला सूख गया था और अब इसमें मैं एड़ करने जा रही हूं मसाला का थोड़ा पानी आप नॉर्मल पानी भी यूज़ कर सकते हो और पांच मिनट के लिए ढख देना है डखने के बाद में इसमें एड़ करी कटी हुई धनिया कपत्ता जैसे कि आप देख सकती हो फिर में थोड़ा सा कार्ड और सुगर ली उसे मिक्स कर दी और इसमें थोड़ा सा पानी भी एड़ कर ली उसके बाद इसे में सबसी में टाल दूँगी तो इससे क्या होता है खटा और मीठा वाला एक प्लेवर आ जाता है और बहुत ही अच्छा लगता है अब मैं इसमें एड़ कर रही हूं सबसी मसाला आप चाहे तो मीट मसाला या चिकन मसाला या मेंगी मसाला भी एड़ कर सक और मेरा सबसी हो गया है रेडी जैसे कि आप देख सकते हो तो फ्रेंड ये सबसी बनाना बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल है और खाने में बहुत ही मज़ा आता है तो आप एपने घर पे ऐसे सबसी बना सकते हो तो मिलती हूँ नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ